रेल बेच रहे हो, सेल बेच रहे हो, खेल बेच रहे हो, कोल बेच रहे हो, LIC बेच रहे हो, बैंच बेच रहे हो, एरपोर्ट बेच रहे हो, पोर्ट बेच रहे हो, FCI बेच रहे हो, बिजली बेच रहे हो, पानी बेच रहे हो, सलग बेच रहे हो, बिटिसियल बेच रहे हो, पूरा हिंदुस्तान बेच रहे जो डल होजी न कर सका वो ये हुकाम कर देंगे और कमीशन दे दो तो हिंदुस्तान को निलाम कर देंगे इस देश की संपत्तियां, किसी की निजी संपत्ति नहीं है, इस देश की संपत्तियां, हिंदुस्तान के 130 करोन लोगों की संपत्तियां माने वाइए, ये रेल, ये सेल, ये BPCL, ये LIC, ये बैंक, ये एरपोर्ट, ये किसी की निजी संपत्ति नहीं है, बलकि हिंदुस्तान क 130 करोन लोगों ने अपने स्रम से अपने परिस्रम से इन कमपनियों को इन संपत्यों को बनाने का काम किया है वो लोग सपूत कहलाते हैं जो संपत्यों को बढ़ाते हैं वो लोग कपूत कहलाते हैं जो संपत्यों को बेचने का काम करते हैं कपूप सरकार चल देए सर इस देश के देश को बेचने का काम कर रही है, देश की संपत्यों को बेचने का काम कर रही है, सर मुझे समझ में नहीं आता सर, मैं बहुत परेशान हो जाता हूँ, मैं कहता हूँ अंगरेजों को दलाल, बुरा इनको लग जाता है, ये क्या है सर, यह क्या है? मैं कहता हूं अंग्रेजों से माफी मांगने वाले बुरा इनको लग जाता है? मैं कहता हूं अंग्रेजों के गुलाम बुरा इनको लग जाता है? क्यों बुरा लगता है से? क्यों बुरा लगता है? क्यों बुरा लगता है? अरे सुनो ना सच को सुनो